दोस्तों यार अगर आप भी flipkart से शॉपिंग करते हैं, कोई भी सामान को ऑर्डर करते हैं, तो इस वीडियो को ध्यान से देखना, क्योंकि दोस्तों flipkart ने यहाँ पर जो है refund पॉलिसी चेंज कर लिया है। अभी यहाँ पर हो क्या रहा है कि अगर आप कोई सामान को खरीदते हैं, परचेज करते हैं, ऑर्डर करते हैं, मान के चलिए एग्जाम्पल के लिए आपने कोई जो है शूज़ खरीदा, कोई जूता खरीदा, या फिर आपने कुछ कपड़े खरीदे, या फिर हो सकता है आपने कुछ ऐसा item खरीदा है जो आपको चाहिए, तो उस कंडीशन में होता क्या है गाइस कि अगर आपको उसको रिप्लेस करवाना है या फिर आपको उसको return करवाना है, नॉर्मली होता क्या है कि अगर मान के चलो कि मैंने कोई ना शूज़ खरीदा और मुझे उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं लगी, जिस तरीके से फोटो दिखाया गया उस हिसाब से मुझे क्वालिटी मज़ा नहीं आया क्वालिटी में, तो हम क्या करते हैं, return करते हैं, सीधा return करते हैं। और उसके बाद वो होता है कि उसका पैसा हमें हमारे बैंक अकाउंट में refund मिल जाता है। लेकिन अब हो क्या रहा है कि अगर आप कोई भी सामान को ऑर्डर करोगे ना, तो उस टाइम पे बहुत सारे लोग ना इस चीज़ को नोटिस नहीं करते हैं। बट मैं आपको बता दूं कि अब जब आप ऑर्डर करोगे तो वहाँ पर ज़रूर चेक कर लेना कि वहाँ पर दिखाया जाता है कि अगर आप return करोगे ना इस प्रोडक्ट को तो आपका इतना अमाउंट काट लिया जाएगा। एग्जाम्पल के लिए मान के चले कि आपने कोई हज़ार रुपये का, एक हज़ार रुपये का आपने कोई शूज़ खरीदा, यानी कि जूता खरीदा, उसके बाद आपने उसको return करवाया, वापस करवाया, आपको उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं लगी, तो उस कंडीशन में होगा क्या कि जो भी flipkart की पॉलिसी रहेगा ना, पचास रुपये, सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये जो भी आपको काट के देगा, उसके बाद जो बैलेंस बचेगा ना, मान के चलो डेढ़ सौ रुपये चार्ज है, तो भैया वो आपको सिर्फ और सिर्फ साढ़े आठ सौ रुपये आपको वापस करेगा आपके बैंक अकाउंट में। तो चलिए मैं आपको लाइव एग्जाम्पल भी दिखाता हूं ताकि आपको इजीली समझ में आ जाए कि किस तरीके से यहाँ पर जो है अभी return पॉलिसी flipkart ने यहाँ पर जो है चेंज कर ली है। तो देखो यार दोस्तों, यहाँ पर ना flipkart ऐप को हम ओपन कर लेते हैं और लाइव एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर जाता हूँ नीचे अकाउंट के ऊपर और यहाँ पर हम जाएंगे माय ऑर्डर्स के ऊपर, और यहाँ पर जितने भी आपने flipkart से ऑर्डर किए होंगे ना, सारे के सारे आपको यहाँ पर लिस्ट नजर आएगी। तो अभी आप देखो कि यहाँ पर मैंने ना एक सामान खरीदा है जिसको हम बोलते हैं बैकपैक। मैंने एक बैग खरीदा है और ये है बैग जिसका प्राइस है बारह सौ निन्यानवे रुपये, वन टू डबल नाइन, ठीक है। तो अभी यहाँ पर return का, return policy valid till November दो, यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि return में करवा सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर return का भी ऑप्शन दिख रहा है, तो return में कर लेता हूँ, ठीक है। अब जैसे मैं यहाँ पर return का ऑप्शन डालूंगा ना, तो अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ आ चुका है नीचे कि 75 return फीस एप्लीकेबल, यानी कि गाइज अगर आप किसी भी प्रोडक्ट को ना वापस करवाते हैं तो आपको 75 पिचहत्तर रुपये मुझे यहाँ पर पे करना पड़ेगा, कम देगा ये refund मुझे, ठीक, काट के देगा, ठीक है। तो अभी देखो क्वालिटी अगर मैं सेलेक्ट करता हूँ कि क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो इस, इस कंडीशन में यहाँ पर मैं सेलेक्ट करता हूँ कि पुअर क्वालिटी है, ठीक है। नॉट सेटिस्फाइड में लिखता हूँ, नॉट सेटिस्फाइड, ठीक है। तो मैंने लिख दिया है और यहाँ पर मैं कर लेता हूँ कंटिन्यू, ठीक है। जैसे मैं कंटिन्यू करूँगा ना गाइस, अभी आप देखो कि यहाँ पर मैंने पेमेंट किया था बारह सौ निन्यानवे का, बट मुझे पिचहत्तर रुपये काट के करेगा वापस बारह सौ चौबीस रुपये, ठीक है। तो यहाँ पर कहाँ पर चाहिए पैसा, तो हमें यहाँ चाहिए ओरिजिनल पेमेंट मोड में, जहाँ पर हमने अपने बैंक से पेमेंट किया था। और यहाँ पर हम कर लेते हैं नीचे से कंटिन्यू, ठीक है। जैसे हम कंटिन्यू करेंगे ना तो यहाँ पर देखिए साफ-साफ लिखा हुआ है कि भैया आपका इतना पैसा हम काट के आपको refund करेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पर करना एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू। अब दोस्तों एक कंडीशन और भी है कि मान के चले कि आपने कोई प्रोडक्ट खरीदा और वो डैमेज है, यानी कि वो आपको टूटा फूटा मिला, तो उसमें आपको पूरा का पूरा फुल refund मिलेगा। चलिए मैं भी आपको वापस दिखा देता हूँ, मैं इसको कैंसिल कर लेता हूँ। और यहाँ पर हम आ चुके हैं माय ऑर्डर के ऊपर दोबारा से। अब हम दोबारा return के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर पूछ रहा है कि अगर डैमेज है, यानी कि जो आप प्रोडक्ट आपने खरीदा है वो टूटा फूटा है, उसमें कुछ डिफेक्ट है, कट लगा हुआ है, तो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे received a broken damage item, ठीक है, सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद received a broken damage item. अब ध्यान रखिएगा यहाँ पर आप जैसे लिखेंगे डैमेज, और यहाँ पर आपको जो है फोटोग्राफ्स को अपलोड करना होगा। कैमरे के ऊपर आप क्लिक करेंगे और इमेज को आप फोटो क्लिक करेंगे अगर डैमेज है, और वहाँ की आपको पिक्चर को अपलोड करना है। तो अभी देखो दोस्तों यहाँ पर मेरे पास एक बैग है जो हमने परचेज किया था। अब यहाँ पर ना ये थोड़ा डैमेज है, मैं आपको दिखाता हूँ। टेक फोटो मैंने किया। अब यहाँ पर देखो कि ये एक ना डैमेज है, यहाँ पर देखो फटा हुआ ना, तो मैं इसको करता हूँ यहाँ पर फोटो क्लिक, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर कर दिया फोटो क्लिक। और याद रखिएगा जब भी आप यहाँ पर ना फोटोग्राफ्स को अपलोड करते हैं तो उसके बाद जो है सेलर इस चीज़ को चेक करता है, अच्छे से देखता है कि सच में क्या डैमेज है, उसके बाद ही वो आपका return एक्सेप्ट करेगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि अगर आपका प्रोडक्ट आपको डैमेज मिला है तो ही आप इस process को फॉलो करना, अदरवाइज जो पहला process मैंने आपको बताया था वही फॉलो करना, उसमें आपको कुछ पैसा कट के मिलेगा लेकिन वापस मिल जाएगा, ठीक है। तो यूज़ फोटो पे हम क्लिक करेंगे। अब मैं जैसे यहाँ पर कंटिन्यू करूंगा ना नीचे से, तो यहाँ पर आ जाएगा भाई ऑप्शंस इस तरीके से खुलकर आ जाएगा। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि बारह सौ निन्यानवे रुपये का पूरा का पूरा आपको जो है फुल refund मिलेगा, आपका यहाँ पर कोई भी पैसा नहीं कटेगा क्योंकि हमें जो सामान मिला है डैमेज मिला है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने सेलेक्ट कर लिया है ओरिजिनल पेमेंट मोड और हम करते हैं नीचे से कंटिन्यू। उसके बाद हम दोबारा से यहाँ पर करते हैं सबमिट रिक्वेस्ट। जैसे ही हम सबमिट करते हैं ना गाइस, यहाँ पर देखिएगा अब लिखा हुआ है वेटिंग अप्रूवल, यहाँ पर आ रहा है ना। तो यहाँ पर दो से तीन दिन में यहाँ पर सेलर जो है इसको चेक करेगा और अप्रूव करेगा अगर डैमेज सच में है, और उसके बाद आपका refund जो है सेवन वर्किंग डेज में आपके बैंक अकाउंट में आपको वापस मिल जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आपको जो है कोई भी प्रोडक्ट को refund करवाना है, return करवाना है flipkart से, और जो अगर आपका प्रोडक्ट डैमेज है तो डैमेज में सेलेक्ट करना है, और अगर आपका प्रोडक्ट डैमेज नहीं है तो आपको पहला वाला ऑप्शन को चूज करना है। I hope दोस्तों आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी जरूर करना।